नवरात्र, नवरात्री या नवरातें नवरात्री हिंदू के सबसे महत्वपूर तहवारों में से एक है जो पूरे देश में उत्साह के साथ मनाया जाता है देवी दुरगा से परंपरागत रूप से जुड़ा हुआ और उनके नव उतारों की पूजा करते हुए यह तैवार उत्तर भारत, पस्चिम बंगाल और साथी साथ देश के मदे और पस्चिमी छेतरों में महत्व रखता है हाला कि कुछ लोग पूरे दिनों उप्वास रखते हैं और वहीं कुछ लोग केवल शुरुआती और आखरी के कुछ दिनों में ही उप्वास करते हैं और कुछ लोग प्याज, शराप, लस्टन जैसी चीजों के सेवन से ही दूर रहते हैं तो ऐसा क्यों होता है कि नौरातर के दौरान हम लोग कुछ खास प्रकार के खादिफ प्रदार्थ यानि फूड आइटम से ही दूर रहते हैं इस वीडियो में हम कोशिस करेंगे इस सवाल को जानने की तो चलिए शुरू करते हैं हम नौरातरी मनाते क्यूं है इसका जवाब मैं आपको दो प्रकार से दूँगा पहला ट्राडिशनल बिलीफ यानि परामपरिक विश्वास और दूसरा सैंटिफिक बिलीफ यानि वग्यानिक विश्वास परामपरिक विश्वास के बहुत सारे कथनों में से एक कथन ये है कि उपवास रखने से हम भगवान के ज्यादा करीब आ जाते हैं या एक तरीका है उनके करीब आने का या हमारी बिल पावर को स्ट्रॉंग करता है और आत्म अनुशासन और सफलता जैसे गुरों को अपने अंदर लाने का तरीका भी है जो वरत करते हैं वो अपने रोज का खाना छोड़ कर हलका खाना खाते हैं कुछ लोग तो इन नौ दिनों तक ना तो खाना खाते हैं और ना ही पानी पीते हैं इसको हम निरजल ये निरजला वरत भी कहते हैं और जो लोग पारामपरिक विश्वास पर विश्वास नहीं रखते हैं उनके लिए मैं विज्ञां के माध्यम से समझाने की कोशिस करता हूँ आपने नोटिस किया होगा कि नौरात्र साल में दो बार आता है और यह जब आते हैं जब मौसम बदल रहा होता है यानि पहली बार मार्च और अपरैल के वक्त में और दूसरी बार अक्टूबर या नवंबर के वक्त में तो जब मौसम बदल रहा होता है तो हमारे बौडी की जो इम्म्यूनिटी होती है वो काफी वीक होती है और विमार पढ़ने की चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं जिसकी वज़ा से हम लोग यह नौनमेच खाना और नौनमेच आइटम्स एवाइट करते हैं और यह भी कहा जाता है कि इसे खाने से नेगेटिव इनरजी एब्जॉर्ब और अट्रैक्ट होती है तो इस वज़ा से भी हमें इसे खाने से एवाइट करना चाहिए और नौरात्री यानि नौ दिन हम ऐसा खाना ना खाकर हम अपनी बॉड़ी को एक तरह से अरजस्ट और प्रिपेर करते हैं नए मौसम के लिए ये वो वक्त होता है जब हम अपनी बॉड़ी को सबसे ज्यादा क्लीन करते हैं और चाहते हैं कि हमारे पास ज्यादा से ज्यादा पॉजिटिव इनरजी आए जो हमारी मदद करता है सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ डिटर्मिनेशन पावर को बढ़ाने में अगर मैं छोटे में कहूँ तो हम एक तरह से अपनी बॉड़ी को रिबूट ये रिसेट करते हैं तो ये थे दो कारां या दो रीजन जिसकी वज़ाँ से हम लोग नौरात्री को सेलिब्रेट करते हैं कुछ लोग ट्रेडिशनल बिलीफ पर बिलीफ करते हैं और कुछ लोग सेंटिफिकली बिलीफ पर बिलीफ करते हैं इसी वज़ा से हम नौरात्री में वरत रखते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों और फैमली मेंबर्स के साथ शेयर करें साथी साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ओके धन्यवाद दोस्तों टेक केर बाई बाई